नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। मेरा नाम है राहुल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Rahul Online Info. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि फिफ्थ कट ऑफ लिस्ट आ गई है और काफ़ी बच्चों ने इसमें अप्लाई कर दिया है और काफ़ी बच्चों ने अप्लाई नहीं किया है। जिन बच्चों ने अप्लाई नहीं किया है उन्हें मैं बता दूं कि लास्ट डेट एक दिसंबर है। एक दिसंबर तक आपको अप्लाई कर देना है। अब बात करते हैं कि फिफ्थ कट ऑफ के बाद क्या होगा, क्या इसके बाद भी कोई कट ऑफ आएगी, क्या कोई स्पेशल कट ऑफ आएगी, और अगर हमारा एडमिशन फिफ्थ कट ऑफ में नहीं हुआ है तो क्या हम स्पेशल कट ऑफ में एडमिशन ले पाएंगे। तो दोस्तों यह वीडियो इसी के ऊपर होने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि आपको आपके सारे क्वेश्चन के आंसर मिल जाए और कोई भी डाउट ना रहे। दोस्तों अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। दोस्तों अब जान लेते हैं स्पेशल कट ऑफ के बारे में कि क्या second special cut off list आएगी। तो जी हाँ दोस्तों, second special cut off list आएगी जो कि special drive के नाम से आने वाली है। दोस्तों यह स्पेशल कट ऑफ लिस्ट आपको special drive के नाम से देखने को मिलेगी। अब जान लेते हैं कि स्पेशल कट ऑफ लिस्ट कब आएगी। तो दोस्तों ये है स्पेशल कट ऑफ का शेड्यूल। डिक्लेरेशन 6 दिसंबर को होगी, यानी कि 6 दिसंबर को आपको special drive cut off list देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों यह कट ऑफ हर कट ऑफ की तरह शाम को 5 बजे के आसपास आएगी। अब बात करते हैं अप्लाई की कि आपको अप्लाई कब करना है। तो दोस्तों 7 दिसंबर सुबह 10 बजे से लेकर 8 दिसंबर रात ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक अप्लाई करना है। एक बार फिर सुन लीजिए, अप्लाई करने के लिए आपके पास समय रहेगा 7 दिसंबर सुबह 10 बजे से लेकर 8 दिसंबर रात ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आपको इस कट ऑफ में अप्लाई कर देना है। फिर इसके बाद 9 दिसंबर शाम 5 बजे तक कॉलेज आपकी एप्लीकेशंस को अप्रूव या फिर रिजेक्ट करेगा। और जब आपकी एप्लीकेशन अप्रूव हो जाती है तो आपके सामने पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। तो पेमेंट करने की टाइम रहेगी आपकी, यानी कि पेमेंट करने की लास्ट डेट रहेगी आपके पास 10 दिसंबर शाम 5 बजे तक। 10 दिसंबर शाम 5 बजे तक आपको पेमेंट कर देनी है। लास्ट डेट का खास ख्याल रखें क्योंकि इसके बाद कोई भी कट ऑफ लिस्ट नहीं आएगी। ये कट ऑफ लिस्ट का एंड है। इसके बाद दोस्तों कोई भी कट ऑफ लिस्ट नहीं आनी, इसी में आपको एडमिशन लेना है, वरना फिर आपको एक साल वेट करना पड़ेगा और आपका एक साल खराब हो जाएगा। तो दोस्तों ध्यान रखिए, देरी बिल्कुल मत करना और टाइम रहते इस कट ऑफ में अप्लाई कर देना। तो दोस्तों ये था आपका special drive का शेड्यूल। अब बात करते हैं NCWEB के अनदर नोटिस के बारे में। दोस्तों NCWEB के शेड्यूल के अंदर फिफ्थ कट ऑफ के बाद लास्ट special drive की कट ऑफ दिखाई गई है कि आपकी last cut off special drive आएगी और उसके बाद कोई कट ऑफ लिस्ट नहीं आएगी। लेकिन दोस्तों इनके नोटिस में ये कहा गया है कि अगर कॉलेज के अंदर सीट बची तो आगे और भी कट ऑफ लिस्ट अनाउंस की जाएगी। In case seat are still vacant, further cut-offs may be announced by the university to fill the same. If needed, the university may also conduct special drive in order to fill vacant seat against reserve category. दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि अगर कॉलेज के अंदर सीट वैकेंट रही, यानी कि कॉलेज के अंदर सीट खाली रही, तो ही आगे की जो फर्दर कट ऑफ्स हैं वो अनाउंस की जाएंगी। लेकिन दोस्तों अभी इसकी कोई गारंटी नहीं है कि आगे भी आपकी कोई कट ऑफ अनाउंस की जाने वाली है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे साफ लिखा गया है कि दोस्तों अगर सीट बची, सीट वैकेंट रही, तो ही आपकी जो फर्दर कट ऑफ है वो अनाउंस की जाएंगी। और इसमें कहा गया है कि अगर जरूरत पड़ी तो आगे भी special drive cut off निकाली जाएगी ताकि कॉलेज के अंदर जो सीट खाली है वो भरी जा सके। और ये special drive cut off list सिर्फ रिजर्व कैटेगरी के लिए होगी। तो अब जान लेते हैं कि special drive के अंदर किन किन बच्चों का एडमिशन होगा। तो दोस्तों special drive के अंदर S C, S T, O B C category से बिलोंग करने वाले बच्चों का ही एडमिशन होगा। तो अब आपके मन में एक सवाल होगा, क्या हमारा एडमिशन special drive cut off list के अंदर होगा? जी हाँ दोस्तों, आपका admission special drive cut off list के अंदर होगा। लेकिन दोस्तों ये cut off list S C, S T और ओ बी सी बच्चों के लिए है। तो अगर आपकी कैटेगरी एस सी, एस टी या फिर ओ बी सी है तो आप इस कैटेगरी में, आप इस कट ऑफ में अप्लाई कर पाओगे। जो बच्चे जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो इस कट ऑफ में अप्लाई नहीं कर पाएंगे। दोस्तों एक और बात रिजेक्शन की कि आपकी एडमिशन रिजेक्ट क्यों कर दिए जा रहे हैं, आप जो फॉर्म अप्लाई कर रहे हो उसको रिजेक्ट क्यों कर दिया जा रहा है। तो दोस्तों ये जो कट ऑफ होती है ये हर कैटेगरी के बच्चे के लिए और हर परसेंटेज वाले बच्चे के लिए निकाली जाती है, ताकि कम परसेंटेज और हाई परसेंटेज दोनों बच्चों का एडमिशन इसमें हो जाए। पर दोस्तों आप गलती ये कर दे रहे हो कि मान लीजिए आपकी जो कट ऑफ लिस्ट है वो आ रखी है पचपन और आपके जो मार्क्स हैं वो है सिक्सटी एट, यानी कि आपके अड़सठ मार्क्स हैं और जो कट ऑफ है वो पचपन आ रखी है। तो आप ध्यान नहीं देते इसके ऊपर और आप उस कॉलेज में अप्लाई कर देते हो और दोस्तों इसके बाद आपका एडमिशन रिजेक्ट कर देते हैं, वो आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देते हैं और रीजन शो होता है rejected due to high percentage, यानी कि आपकी परसेंटेज हाई है और जो कट ऑफ है वो लो है। तो दोस्तों रिजेक्ट करने का रीज़न ये है कि दोस्तों कट ऑफ होती है जो हर बच्चे के लिए है, जिसके नंबर कम है उसके लिए भी कट ऑफ निकाली जाती है। दोस्तों तो मान लीजिए कट ऑफ आपकी लो आई है, कट ऑफ फिफ्टी फाइव आई है, तो दोस्तों वह कट ऑफ उस फिफ्टी फाइव परसेंट के आसपास वाले बच्चे के लिए है। अगर आपकी परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा है तो दोस्तों आपको एडमिशन उसमें नहीं दिया जाएगा, आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और दोस्तों अगर आपकी परसेंटेज उससे कम है तो दोस्तों तब भी आपको एडमिशन नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों इन बातों का ख्याल रख के ही आपको कट ऑफ में अप्लाई करना है। जिस कॉलेज की कट ऑफ से आपकी परसेंटेज मैच हो रही हो आपको केवल उन्हीं कॉलेज में अप्लाई करना है। ऐसा करने से आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं होगी और आपका एडमिशन हो जाएगा। तो दोस्तों यह थी वीडियो आपकी NCWEB special drive cut off के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे और आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी मैं इस वीडियो से। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और दोस्तों वीडियो शेयर कीजिए अपने दोस्तों में जिनको कंफ्यूजन है इस कट ऑफ को लेकर, special drive cut off को लेकर, और वो निराश हैं कि उनका एडमिशन नहीं हुआ है, उनको क्या पता इनसे कुछ हेल्प मिल जाए। तो दोस्तों इसी के साथ वीडियो का एंड करते हैं। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।